नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NVS non teaching staff के रिज़ल्ट के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी प्रकार के job update, vacancy update, result update पाने के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएं ताकि आने वाली कोई भी अपडेट आप तक पहुंच सके। तो आइए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपका एनवीएस का एग्ज़ाम जो कि आपके 8 मार्च से 13 मार्च तक कंडक्ट कराए गए थे, उनका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है और कैंडिडेट्स बेसब्री से रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, जो कि लाजमी है। तो दोस्तों, बहुत सारी पहले तो हम बात कर लेते हैं, बहुत सारी जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं और जितने भी आर्टिकल्स आप लोग गूगल पर देखोगे सभी में यही लिखा हुआ है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो मई में ही एक्सपेक्ट किया जा रहा है, लेकिन मई भी आपका निकला जा रहा है। मई में भी मात्र आपके 4 दिन रह गए हैं, उसके बाद आपका मई भी ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, अब रिपोर्ट्स तो सारी मई का ही रिज़ल्ट बता रही हैं कि आपका रिज़ल्ट मई में ही आएगा, लेकिन दोस्तों हमें बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि आपका रिज़ल्ट मई में आएगा। उम्मीद हमें यह है कि आपका रिज़ल्ट 15 जून तक ही आएगा, यानी कि मई में तो बिल्कुल नहीं आएगा, आपका जून में ही रिज़ल्ट आएगा, लेकिन 15 जून से पहले आपका रिज़ल्ट जारी हो जाएगा। यहाँ पर भी दोस्तों ये देखो, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट का वो है स्क्रीनशॉट, जहाँ पर इसका जो लास्ट अपडेट है वो है आपका इसकी 21 फरवरी का। उसके बाद इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी रिज़ल्ट की अपडेट नहीं है, कोई रिज़ल्ट नहीं आया है, कोई नोटिस नहीं आया है 21 फरवरी के बाद। तो दोस्तों, उम्मीद यही है कि आपका जो रिज़ल्ट है वो जून में आएगा और 15 जून से पहले आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। लेकिन जितनी भी मीडिया रिपोर्ट्स और न्यूज़ चैनल्स बता रहे हैं कि आपका जो रिज़ल्ट है वो मई में आएगा, मई में आने की इसकी कोई भी उम्मीद अब नहीं लग रही है। तो दोस्तों, अगर जैसे ही हमें कोई और नोटिस मिलेगा ऑफिशियली तो हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।